जबलपुर के धन्वंत्री नगर पुलिस चौकी से एक अजीबो गरीब मामला सामने आया है जहां पुलिस थाने से ही पुलिस का चीता वाहन चोरी हो गया है ये घटना 15 अक्टूबर की बताई जा रही है और इस पूरी घटना से पुलिस थाने में हलकंप मचा हुआ है ये दो पाईया चीता वाहन पुलिस द्वारा शहर में अपरादियों की रोक थाम और तरित कारवाई के लिए इस्तमाल किया जाता है लेकिन पुलिस की अपनी सुरक्षा में चूक के कारण ये वाहन अब चोरों के हातों में चला गया है फिलाल पुलिस ने CCTV फोटेज के अधार पर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है जो की ये घटना पुलिस की सुरक्षा विवस्ता पर गंबीर सवाल खड़ी करती है बताया जा रहा है संजीबनी नगर थाना की धर्मंत्री नगर पुलिस कर्मी अपनी ड्योटी में इसकदर व्यास्त थे कि शातिर चोर थाने में कब दाखिल हुआ और पुलिस के चीता वाहन को ले उड़ा इसकी किसी को भी भनक नहीं लगी लेकिन अब ये पूरी घटना थाने में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है ये धर्मंत्री नगर चोकी में रात्री गश्ट के बाद एक वाहन चीता जो मुटसाइकल होती है वो मिस्प्लेजड है मिसिंग है सीसीटीवी फूटेज में देखा गया है एक व्यक्ति पहचाना गया है जो इसको लेकर चला गया है उसके पहचान वहाँ एक मांसिक तोर में विश्यप क्वरक्ती के दौर पर हुई है जिसके तलाश की जा रही है शेगरी वहान और व्यक्ति में वुग जाएग जिसके बाद पूरे संजीबनी नगर और धन्मंतरी नगर पुलिस चौकी में हलकंप मचा हुआ है